कुछ और भी ऐसी चीजें हैं सर जो पहले थी अब फिर से सही साबित हुई हैं, जो Re-Learn हम कहते हैं कि दोबारा हमें याद करने की जरूरत है, ये क्या रहे हैं?
ये एक है ना सबसे बढ़िया वो change is the only constant thing in life.
हाँ,
तो परिवर्तन संसार का नियम है, है ना।
एब्सोल्युटली। हम्म,
परिवर्तन दोनों तरह से होता है दीप, तेजी में भी और मंदी में भी।
जी, हम्म,
तो अगर आप तेजी तेजी देख रहे हैं तो मंदी भी आएगी, और मंदी मंदी देख रहे हैं तो तेजी भी आएगी।
हम्म, हम्म,
इसका मतलब क्लियर कट है, किसी भी एक चीज में निराश होकर मत बैठ जाइए और एक चीज में एक, एक चीज में और कॉन्फिडेंट होकर मत बैठ जाइए।
हाँ,
आपने एक तरफा तेजी देखी है 2022 से 18,400 तक भी पहुंचे, उसके बाद वापस 15,200 आए, 15,200 से 18,800 900 भी आए, वापस थोड़ा नीचे भी आए।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो इसका मतलब क्लियर कट है, मौके बाजार आपको देगा और ये हमेशा से देते आया।
हम्म, जी,
तो यही चीज वापस से हमने सीखी है कि इसका मतलब ये नहीं कि अगर ब्याज दरें बढ़ गई, डॉलर इंडेक्स बढ़ गया, ठीक है, और ग्लोबल मार्केट्स का हाल खराब है तो सब कुछ खराब ही होगा।
हम्म, हम्म, राइट, बुरे के लिए भी, हम्म,
चीजें कभी भी बदल सकती है, अच्छे के लिए भी और बुरे के लिए भी। फर्क इतना ही है 2022 में ज्यादातर चीजें 2022 में जो पुरानी सीखी थी, जो खराब के लिए बदलती थी, वो खराब के लिए नहीं, अच्छे के लिए बदली।
हम्म, अच्छे के लिए बदली है, यस,
<coughs> तो ये बड़ा बदलाव पहली चीज। दूसरी चीज एक और है, वो कहते हैं कि common sense is most uncommon thing among people.
हम्म, uncommon, एब्सोल्युटली, यस, जी,
तो कॉमन सेंस बहुत बड़ी चीज है। और कॉमन सेंस क्या है दीप? कॉमन सेंस ये कहता है कि मार्केट को एग्जैक्ट टाइम करने के बजाय आप मार्केट में समय दीजिए, टाइमिंग मत कीजिए कि मैं मुझे इसी लेवल पे लेना है, इसी लेवल पे लेना है।
हम्म, राइट, हम्म,
ये हमें मतलब सालों से सिखाया गया है, विच इज फैक्ट कि आप खाली इन्वेस्टेड रहें, एस आई पी करते रहें, लॉन्ग टर्म के लिए आपका बढ़िया फर्स्ट क्लास रिटर्न बन जाएगा।
हम्म, हम्म,
और यही चीज इस बार भी यही काम कि आप बने रहे, टिके रहे तो अपने आप पैसे बन गए।
आइए, हम्म, हम्म,
नहीं तो मुझे बताओ, साल की शुरुआत में जब ये सब लड़ रहे थे, कर रहे थे, कौन सोच सकता था कि नया लाइफ हाई बनाएंगे?
हम्म, नहीं सोचा था, बिल्कुल नहीं सोचा, नहीं, बिल्कुल नहीं सोचा,
कोई भी नहीं, ना आप ना हम ना कोई, करेक्ट, कि लाइफ हाई इसी साल दिख जाएगा, पैसा बच जाए वो बड़ी बात थी, करेक्ट।
यस सर, करेक्ट सर, करेक्ट, जी, जी,
सोच तो हम ये रहते कि पैसा बच जाए। सेम चीज 2020 में हमने सीखी, कोविड के वक्त ऐसा लग रहा था साढ़े सात हजार की Nifty पे पैसा बच जाए बड़ी बात है, और आपने कितनी बड़ी तेजी देखी।
हम्म, जी,
तो कॉमन सेंस ये कहता है, जो बेसिक एजुकेशन हमारे इन्वेस्टमेंट की है कि आप बने रहेंगे, टिके रहेंगे, गेम में रहेंगे, मार्केट में रहेंगे तो पैसे अपने आप बन जाएंगे।
हम्म, हम्म, बन जाएंगे,
कई बार कुछ नहीं करने से पैसे बनते हैं बजाय कि बहुत कुछ करने से।
हम्म, राइट,
तो ये चीज इस बार वापस से अच्छे से दिमाग में बैठ गई कि शांति से बैठे रहो, अच्छे पोर्टफोलियो, अच्छे म्यूचुअल फंड, अच्छे Stocks में ऊपर नीचे चलता रहेगा, लेकिन पैसा बन जाएगा।
राइट,
एक और चीज वापस से जो सीखी है, जो 2022 में, 20 में सीखी थी, वापस 2022 में सीखी, डर के आगे जीत है।
हम्म, हाँ, बहुत आए शुरुआत से ही इस साल के तो,
डराने वाले बहुत मौके आए इस बार, कम नहीं है भाई साहब। रशिया यूक्रेन के बाद पावेल साहब ने जितना डराना था डरा दिया, हर एक देश की सरकार ने डराया कि इन्फ्लेशन ये, इन्फ्लेशन वो, आ, मतलब क्या क्या चीजें नहीं आई दी, न्यूक्लियर वॉर तक की बातें आई, सब कुछ हुआ, मतलब उसके बावजूद जो नहीं डरा, टिका रहा, उसकी जीत हुई, उसके पैसे बने।
हम्म, बिल्कुल, हम्म, न्यूक्लियर वॉर की बात चली थी बीच में तो। हाँ। हम्म। पैसे बनाए। बिल्कुल पैसे।
तो ये एक, ये भी ऐसा नहीं कि ये पहली बार हमने 2022 में ही सीखा है, पहले से भी था, ये Re-Learn किया है।
हम्म। हाँ।
और एक और आखिरी बात जो मैं कहना चाहूँगा, जो मेरी फेवरेट डायलॉग है, Lage Raho Munna Bhai, पैसा बनेगा।
जी। जी। <laughs> पैसा बनेगा।
तो अगर आप मार्केट में इन्वेस्टेड हैं, अच्छे stocks में, अच्छी स्कीम्स में, अच्छे पोर्टफोलियो बनाकर आप बैठे हैं, तो पैसा आपका बन जाएगा।
हम्म। हम्म।
पैसा बनाना उतना मुश्किल काम भी नहीं जितना लगता है। टाइमिंग करना ज़्यादा मुश्किल काम है, डरना आसान काम है, हिम्मत रखना मुश्किल काम है।
हम्म। हम्म।
तो अगर आप अपने डिसिप्लिन के साथ एसआईपी कर रहे हैं, अपने डिसिप्लिन के साथ खराब समय में मौके ढूंढते हैं, अपने डिसिप्लिन के साथ खराब समय में निकलने की नहीं सोचते हैं, नहीं निकलने की सोचे, वो भी अपने आप में अचीवमेंट है, वो भी अपने आप में अचीवमेंट है, वो भी इसलिए ये सबसे बड़ी सीख ये है कि अगर आप इन्वेस्टेड रहेंगे, टिकट लेकर अंदर थिएटर में जाएंगे तो पिक्चर देखने को मिलेगी, बाहर खड़े खड़े तो खाली पोस्टर देखेंगे, करेक्ट।
हम्म। राइट। वो वो बड़ा हाँ डर के माहौल में वो भी। हम्म। यस।
सो इसलिए अगर आप इन्वेस्टेड हैं और ढंग ढंग से प्रॉपर तरीके से डिसिप्लिन के साथ इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो पैसा तो ये मार्केट आपको बना के दे देगा।
तो पैसा बनेगा।
और ये सिर्फ 2022 में नहीं, आने वाले कई सालों में ऐसा होगा, क्योंकि अगले, अगला लंबा समय तो हिंदुस्तान का ही है।
है बिल्कुल है सर।
हाँ, और जिन लोगों को हफ्ते दो हफ्ते के मार्केट के मूवमेंट को देखकर जो डर लगता है, उन्हें कभी-कभी दो साल का मूवमेंट देख लेना चाहिए कि आज 2020 जैसी सिचुएशन वापस आ सकती है, आ सकती है, तब भी पैसा बना।
हाँ बिल्कुल। तभी बना अच्छा बना।
और 2022 में 15 जून को आपने देखा है 15,200, उसके बावजूद भी पैसा बना है।
हम्म।
सो आप बने रहेंगे, डटे रहेंगे, लगे रहेंगे, पैसे बन जाएंगे, चिंता की बात नहीं।
बिल्कुल बना है। पैसे बन जाएंगे।
2023 में भी बनेंगे और 2023 से 2030 तक भी बनेंगे, चिंता की बात नहीं, 100% बिल्कुल बिल्कुल
अरे वाह। कॉन्फिडेंस रखिए भरोसा रखिए। Lage Raho. ठीक है। इतना इवेंटफुल रहेगा नया साल भी?
बिल्कुल रहेगा और रहना भी चाहिए। और कुल मिला के ये बात है दीप कि ठीक है, पैसा कम बने ज्यादा बने, किसी एक साल बन जाए किसी अगले साल बने, वो आप टाइम नहीं कर सकते। लेकिन की यही है, जो खास मंत्र जो यही है कि आप इन्वेस्टेड रहेंगे पूरे कन्विक्शन और भरोसे के साथ, तो आपका पैसा बन जाएगा।
पैसा बनेगा इस मार्केट में। चलिए।